अमेरिका के जॉर्जिया में एक घटना ने हर किसी के होश उड़ा उड़ा दिए हैं। Atlanta rapper trouble की गोली मारकर कत्ल करने से चारों तरफ हड़कंप मच गया है। खबरों का कहना है कि rapper महज चौंतीस वर्ष के थे, जिनकी दर्दनाक मौत से हर किसी के होश उड़ चुके हैं। बता दें कि rapper की डेड बॉडी उन्हीं के अपार्टमेंट में ही मिली है। मीडिया की ओर से जारी रिपोर्ट्स का कहना है कि rapper trouble का असली नाम मारियल सेमोटे था। साथ ही rapper की लाश लेक सेंट जेम्स अपार्टमेंट में रविवार सुबह तीन बजकर बीस मिनट पर जमीन पर पाई गई है। शव पर गोली लगने के निशान साफ दिखाई दे रहे थे। इसके उपरांत उन्हें मौके पर ही मृत घोषित कर दिया गया। हालांकि मामले में अभी गिरफ्तारी या किसी भी तरह का कोई एक्शन नहीं लिया जा सकता है। कहा जा रहा है कि मृत rapper trouble परिसर में अपनी एक फीमेल दोस्त से मिलने जा रहे थे जो परिसर में रह रही है। उनकी महिला मित्र को ही कत्ल के पीछे की वजह कही जा रही है। मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि मामले में माना जा रहा आरोपी जी मिशेल जोन्स महिला को जानता था, लेकिन trouble से उसका कोई लेना देना नहीं था। रविवार को शेयर किए हुए अपने इंस्टाग्राम पोस्ट में rapper के लेबल डेफ जैम ने rapper को उनके निधन पर श्रद्धांजलि देकर शोक व्यक्त कर दिया है। खैर, आपकी क्या राय है कमेंट में जरूर बताएं।